Asha ke moti चैनल में आपका स्वागत है। krishan के नाम की महिमा, प्रेरक कहानी। एक बार बहुत से महात्मा एक गांव में आकर यज्ञ कर रहे थे और वे पेड़ों के पत्तों पर चंदन से श्री कृष्ण का नाम लिखकर पूजा कर रहे थे। वह स्थान गांव के बाहर था। वहां एक आदमी रोज अपनी बकरियां चराने जाता था। हवन यज्ञ करके ऋषि वहां से चले गए थे, लेकिन वे पत्ते वहीं पड़े रह गए। तभी घास चर रही बकरियों में से एक बकरी ने कृष्ण नाम रूपी उन पत्तों को खा लिया। जब वह आदमी अपनी सभी बकरियों को घर ले आया तो सभी बकरियां अपने बाड़े में जाकर मैं मैं करने लगी, लेकिन जिस बकरी ने अपने अंदर कृष्ण नाम का पत्ता खाया था उसकी जगह वह कृष्ण कृष्ण करने लगी, क्योंकि उसके अंदर कृष्ण का वास था। उसका मैं अर्थात अहंकार अपने आप दूर हो गया था। जब सभी बकरियां उसे कृष्ण कृष्ण कहते सुनती तो वह कहती, यह क्या कर रही हो? अपनी भाषा को छोड़कर यह क्या कहा जा रहा है? मैं बोलना है। तो वह कहती है, कृष्ण नाम की महिमा रूपी पत्ता मेरे भीतर चला गया, मेरा मैं भी चला गया। सभी बकरियां उसे अपनी अपनी भाषा में बहुत समझाती थी, पर वह विचलित न हुई और कृष्ण कृष्ण जपती रही। सभी बकरियों ने उसे अपने झुंड से बाहर फेंकने का फैसला किया। वे सभी उसे सींगों से मारकर और धक्का देकर बाड़े से बाहर निकालने लगी। जब मालिक सवेरे आता है तो उसे बाड़े के बाहर देखता है तो पकड़कर वापस अंदर कर देता है, लेकिन बकरियां उसे फिर अपने सींगों से बाहर निकाल देती हैं। मालिक की समझ में नहीं आता कि यह सब उसकी दुश्मन क्यों हो गई हैं। मालिक सोचता है कि अवश्य ही इसे कोई रोग हो गया है कि सभी बकरियां इसे अपने पास नहीं आने दे रही हैं। इसलिए वह सोचता है कि कहीं ऐसा ना हो कि एक बकरी के कारण सभी बीमार पड़ जाएं। वह उस बकरी को रात में जंगल में छोड़ देता है। प्रातःकाल जब कोई चोर जंगल में अकेली बकरी को देखता है तो वह उस बकरी को लेकर भाग जाता है और दूर गांव में जाकर एक किसान को बेच देता है। किसान जो बहुत भोला है और अच्छे दिमाग का है, परवाह नहीं करता कि बकरी मैं कर रही है या कृष्ण कृष्ण। वह बकरी दिन भर कृष्ण कृष्ण का जाप करती रही। अब वह किसान उस बकरी का दूध बेचकर अपना गुजारा करता है। कृष्ण नाम के प्रभाव से बकरी प्रचुर और मीठा दूध देती है। दूर दूर से लोग उस किसान से उसका दूध लेने आते हैं। किसान जो बहुत गरीब था, बकरी के आने और उसके दूध की बिक्री से उसके घर की स्थिति सुधरने लगी। एक दिन राजा का मंत्री और कुछ सिपाही उस गांव से गुजर रहे थे। किसान का घर देखा तो उसे बहुत भूख लगी। किसान ने उसे बकरी का दूध पिलाया। इतना मीठा और अच्छा दूध पीकर मंत्री और सैनिक बड़े प्रसन्न हुए। उसने किसान से कहा कि उसने ऐसा दूध पहले कभी नहीं पिया था। किसान ने कहा कि यह इस बकरी का दूध है।
जो सारा दिन कृष्ण कृष्ण करती रहती है। मंत्री उस बकरी को और कृष्ण का नाम जपता देख हैरान रह गया। किसान को धन्यवाद देने के बाद वह वापस शहर के राजमहल में चला गया। उन दिनों राजमाता जो बहुत बीमार थी, बहुत इलाज कराने के बाद भी ठीक नहीं हुई। राजगुरु ने कहा कि माँ का संभलना मुश्किल है, अब तो भगवान ही बचा सकते हैं। राजगुरु ने कहा कि अब तुम अपनी माँ के पास बैठो और जितना हो सके ठाकुर जी का नाम लो। जो राजा बहुत व्यस्त रहता था वह सारा दिन गद्दी संभाले या माँ के पास बैठे। नगर में किसी को इतना समय नहीं था कि वह रानी के पास बैठकर भगवान का नाम ले सके। तब मंत्री को उस बकरी की याद आई जो हमेशा कृष्ण कृष्ण जपती रहती थी। मंत्री ने राजा को इसके बारे में बताया। पहले तो राजा को विश्वास नहीं हुआ, लेकिन जब मंत्री राजा को अपने साथ किसान के घर ले गया तो बकरी को कृष्ण का नाम लेते हुए सुनकर राजा हैरान रह गया। राजा ने किसान से कहा कि यह बकरी मुझे दे दो। किसान ने विनम्रता पूर्वक हाथ जोड़कर राजा से कहा कि इससे मेरे घर की दशा ठीक हो गई है, यदि मैं तुम्हें यह दे दूं तो मैं फिर भूख से मर जाऊंगा। राजा ने कहा कि चिंता मत करो, मैं तुम्हें इतना धन दूंगा कि तुम्हारी दरिद्रता दूर हो जाएगी। अब किसान ने खुशी खुशी बकरी राजा को दे दी। अब बकरी राजमहल में राजमाता के पास बैठकर लगातार कृष्ण कृष्ण का जाप करती थी। कानों में कृष्ण का नाम लेने और बकरी का मीठा और शुद्ध दूध पीने से राजमाता के स्वास्थ्य में सुधार होने लगा और धीरे धीरे वे बिल्कुल ठीक हो गई। अब बकरी राजा के साथ महल में रहने लगी। तभी उनके संग से पूरा महल कृष्ण कृष्ण के जयकारे लगाने लगा। अब पूरे राजमहल और पूरे शहर में कृष्ण जैसा माहौल है। एक बकरी जो कि एक पशु है, krishan naam ki mahima के प्रभाव से सीधे राजमहल में पहुंच गई और उसका आत्म यानी अहंकार खत्म हो गया। तो क्या हम मनुष्य लगातार कृष्ण का जाप करने से अस्तित्व से पार नहीं हो जाएंगे? हम पूजा नहीं कर पाएंगे? हमारे आराध्य भगवान की शरण में आपको जाना चाहिए। जय जय श्री राधे।